महिला नागा सादू और कप्रेना पहनने का अत्वुत रहस्य हैं ये साथ काम करने के बाद महिलाएं बन जाती हैं नागा सादू महिला नागा सादू की रहस्य में दुनिया से बहुती कम लोग रहचलित हैं महिला नागा सादू की दुनिया भी काफी रोचकों से भरी हुई है हम में से बहुत से कम लोगों को पता है कि महिला नागा सादू की भी अस्तित है आखिर वो कौन सी बाते हैं जो महिला नागा सादू को अन्यों से अलग बनाती है महिला को नागा सन्यास बनने से पहले 6-12 साल तक कड़ी राम चर्चा का पालन करना होता है इसके बाद यदि गुरू इस बाद से संतुष हो जाते हैं कि महिला राम चार्य का पालन कर सकती है तो उसे विक्षा दी जाती है महिला को भी नागा सादू सन्यास बनने से पहले स्वयम का रिंड़दान करना करता है महिला के नागा सादू सन्यास बनने से पहले उसका मुंदन कराया जाता है और नदी में इसनान करवाते हैं सन्यासन बनने से पहले महिला को यह साबित करना होता है कि उसका परिवार और समास से कोई लेना देना नहीं है वैसिर्थ भगवान की भक्ति करना चाहती है इस बात की संतुर्ष्टी होने के बाद ही कुंब में नागा सादू के साथ महिला सन्यासन भी इस्ञान करती हैं अखाडे में सन्यासन महिला को पूरा समान दिया जाता है इ सील अगस्त में ही रहना होता है और यह वस्त पहेंकर इस नाम करना होता है बिना वस्त के इस नाम करने की अनुमति नहीं दी जाती यहां तक कि कुंब के मेले में दूखे थी ऐसे मिरूस की रिपोर्ट